नमस्कार प्रिय सिंह लग्न और राशि वाले, 11 अक्टूबर को प्रातः सात बज के सैतालीस मिनट से लेकर के 29 अप्रैल 2022 तक शनि देव जो हमारे जीवन में कर्म के, धन के, संपत्ति के, अहंकार के कारक होते हैं, यह अपनी स्वयं की राशि में मार्गी हो रहे हैं। तो प्रिय सिंह लग्न और राशि वाले, मैं आपको बताऊंगा कि शनि जो है यह मार्गी हो रहे हैं तो आपके ऊपर इसका क्या फल मिलेगा। क्योंकि शनि जब मार्गी होंगे तो शनि आपके कुंडली के छठे घर पे विराजमान रहेंगे, यानी कुंडली के षष्ठ स्थान पे। षष्ठ स्थान का शनि होता तो ऐसे कारक है, और जब यह अपनी राशि में मार्गी हो रहे हैं तो निश्चित तौर पे इसके कारकत्व प्रभाव में वृद्धि होगा। परंतु एक तथ्य को समझिएगा, मई 2021 से लेकर के 11 अक्टूबर तक ये वक्री अवस्था में रहे तो शनि आपको क्या-क्या नुकसान दिया। जीवन के उलझनों को बढ़ाया, स्त्री सुखों के में बाधा उत्पन्न किया, कर्ज के तले दबाया, संपत्ति हो या वाहन हो ईएमआई को बढ़ाने की स्थितियों में ले आया, शत्रुता को बढ़ाया, तनाव के अलावा जो है हेल्थ इशू भी रहे। लेकिन शनि जब मार्गी हो जाएंगे तो आपके लिए अत्यधिक प्रभावशाली हो जाएगा। सबसे रोचक तथ्य देखिए क्या होता है, शनि जो है आपकी कुंडली में अपनी राशि में तो शुभ रहेंगे, लेकिन 29 दिसंबर से 6 मार्च तक जो ग्रह आपकी कुंडली में धन का और आय का मालिक होता है वह छठे घर पे शनि के साथ विराजमान हो जाएगा। मैं बात कर रहा हूं बुध का, और षष्ठ स्थान का बुध भी कारक और शनि भी कारक। यानी जब शनि 11 अक्टूबर से मार्गी हो जाएंगे तो सर्वप्रथम यह क्या करेगा, सबसे पहला काम कि कर्ज की मुक्ति कराना चालू कर देगा। दूसरा महत्वपूर्ण काम यह क्या करेगा, स्त्री सुख यानी लव रिलेशन अगर खराब हुआ था या विवाह के रिश्ते नहीं आ रहे थे तो उस प्रकार की स्थितियों को यह ठीक करना चालू कर देगा। षष्ठ स्थान का शनि जो है आपके जीवन में नौकरी चली गई थी, शत्रु आपके पीछे हाथ धो के पड़े हुए थे, तो इस प्रकार की समस्याओं को यह दूर करने वाला रहेगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, जो आप पाई पाई रुपए के लिए तरस रहे थे, जो आपने ब्याज पे प्राइवेट पैसे ले रखे थे, जो आपको टॉर्चर कर रहा था ना, ऑटोमेटिक इसके रास्ते खुलने प्रारंभ हो जाएंगे। षष्ठ स्थान का शनि मनुष्य के जीवन में फंसा हुआ पैसे को भी निकालने वाला होता है। यानी अगर आपने कहीं पैसे जमा कर रखा था या किसी के नाम पे जमा था, डॉक्यूमेंट्स प्रॉब्लम, नॉमिनी से रिलेटेड किसी प्रकार की जो भी समस्याएं चल रही थी, इस समस्याओं को यह दूर करने वाला हो जाएगा। आपके जीवन में पेट की समस्याएं, आपके जीवन में यूरिन से रिलेटेड समस्याएं, सेक्सुअल डिजीज, ब्लड इन्फेक्शन, इन सभी प्रकार की समस्याओं से यह बचाना चालू कर देगा। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, क्योंकि शनि आपकी कुंडली के सातवें घर के भी कारक होते हैं, अतः यानी अधिपति होते हैं, भावेश होते हैं, तो सर्वप्रथम आपके जीवन साथी के तरक्की के रास्तों को खोल देगा। नौकरी और व्यवसाय में अस्थिरताएं हो चुकी थी, छूटने के कगार पे आ चुका था, दुकान खाली करने के ऑर्डर हो चुके थे, रेंट की समस्याएं सिर पे चढ़ के तांडव मचाना प्रारंभ कर दी थी, तो शनि का यह मार्गी होना इस प्रकार की समस्याओं को दूर कर देगा। सातवें स्थान के अधिपति होने के कारण आपके जीवन में जो आपके जीवन में जो व्यर्थ की यात्राएं हो रही थी, जो आपका जीवन में पार्टनरशिपिंग में मतभेद हो चुका था, इस प्रकार की समस्याओं को यह दूर कर देगा। आपको व्यापार करना है, बड़े इन्वेस्टर नहीं मिल रहे थे, इन्वेस्टर मिल जाएंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे एक तथ्य को समझने वाली है, क्योंकि ये स्थान जो होता है संतान से सुखों का होता है, तो संतान से सुखों में वृद्धि के अलावा जो है आपके संतान आपके कहे अनुसार व्यवहार भी करेंगे और शिक्षा की स्थितियों को बढ़ाने वाला चालू कर देगा। आप किसी को प्रेम करते थे या किसी को पर्सनली पसंद करते थे, लेकिन आप लोगों का जो है किसी भी तरीके से आपसी जो है तालमेल ठीक नहीं चल रहा था या आप लोग एक दूसरे के प्रति मिल नहीं पा रहे थे, तो यह समस्याओं को यह दूर कर देगा। सबसे महत्वपूर्ण बात देखिए यहाँ पे, जो भी व्यक्ति मशीन से रिलेटेड, चमड़े से रिलेटेड, लोहे से रिलेटेड, कंस्ट्रक्शन, इंजीनियरिंग, इसके अलावा क्रेशर, मार्बल, टाइल्स, पेट्रोलियम पदार्थ, गैसीय पदार्थ, केमिकल्स, कोयला, मछली पालन, इसके अलावा जो है प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो भी व्यक्ति रिलेट करते हैं, आप सभी के लिए ये इतना बढ़िया फल देने वाला है। आपको मनचाहा प्रमोशन, स्थानांतरण के योग को भी देने वाला रहेगा। आप नौकरी में रहते व्यवसाय कर रहे थे, आपके पार्टनर जो धोखा दे रहा था, इसके लिए भी कुछ अच्छी संभावनाएं खुल जाएंगी। शनि का जो होता है दृष्टि तीन होते हैं, तो शनि की अगर हम तीसरी दृष्टि की बात करें सिंह लग्न और राशि वाले, तो शनि की तीसरी दृष्टि अष्टम स्थान पे है। कारकत्व तो प्रभाव देने वाला होता है शनि और बृहस्पति यहाँ पे, और बृहस्पति जो है मीन राशि यहाँ पे विराजमान होंगे, जिनसे शनि का समगृह संबंध है। अतः ससुराल पक्ष से तालमेल के अलावा मन में जो भय था, केस मुकदमा होने की संभावनाएं थी, यह कॉन्फिडेंट आत्मविश्वास बढ़ जाएगा और लगता था कि लाइफ में कुछ नहीं कर पाएंगे, इस प्रकार की समस्या को भी कहीं ना तो कहीं शनि जो है आपको दूर कर देगा। सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे क्या है, मैं आपको यह बात बता दूं सिंह लग्न और राशि वाले कि शनि का जो है सातवां दृष्टि द्वादश स्थान पे है, कर्क राशि में।
एक चीजों को समझिएगा, कर्क राशि के स्वामी जो होते हैं चंद्रमा होते हैं। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा की स्थिति अच्छी है तब तो शनि का प्रभाव उतना नेगेटिव नहीं रहेगा, लेकिन अगर चंद्रमा की स्थिति अच्छी नहीं है तो थोड़ा तनाव, नेत्र की समस्याएं और इसके अलावा हल्का हृदय रोग की समस्याएं दे सकता है। हालांकि द्वादश स्थान पर दृष्टि वहां के भी शनि कारक तत्व प्रभाव देते हैं, तो यह केस मुकदमा के अलावा विदेश यात्राओं की ओर आपको ले जाने का पूर्ण प्रयास करेगा। किसी प्रकार से भी आपके पैसे फंसे हुए थे या बड़ा आपको लोन वगैरह चाहिए तो उस मामले में कहीं ना तो कहीं शनि जो है आपको लाभ की संभावनाओं को बढ़ाना चालू कर देगा। शनि का दसवां दृष्टि तृतीय घर में, जहां के वो कारक तत्व प्रभाव देने वाले होते हैं, वहां पे विराजमान रहेंगे और उच्चस्थ दृष्टि रहेगा तुला राशि पे। और तुला राशि में अगर आपकी कुंडली में शुक्र की स्थिति बहुत अच्छी है तो इसके फल में बढ़ोतरी होगा। अतः सरकारी कामकाज के अलावा उच्च शिक्षा, संतान सुखों में वृद्धि, खास करके तृतीय संतान को लेकर के पराक्रम में वृद्धि, और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, रिश्तेदारों के पास जो भी पैसे फंसे थे, आपके छोटे भाई बहनों से किसी प्रकार का विवाद हो रहा था, इसके अलावा जो है आपके यात्राएं बहुत सफल नहीं हो पा रही थी, वो छोटी हो या बड़ी हो, तो इस प्रकार की समस्याओं से शनि आपको बचाना चालू कर देगा। इस प्रकार की समस्याओं से शनि आपको रक्षा करना चालू कर देगा। एक बात समझिएगा सिंह लग्न और राशि वाले, शनि जो होते हैं मकर राशि में मनुष्य को अचानक उठाने वाले ग्रह होते हैं। अतः जब ये मकर राशि में बैठेंगे तो आपको अचानक कर्ज की मुक्ति भी कराएंगे, अचानक सफलता भी दिलवाएंगे, परंतु ये मनुष्य को एकांत भी करते हैं, संकालु प्रवृत्ति के भी करते हैं और धैर्यता में थोड़ी सी कमी करते हैं। तो आपको संतोष बना के रखना है, एकांत प्रिय यानी छोटे बड़े लोगों के मध्य में रहना है, क्योंकि शनि नीचे स्तर के लोगों के मालिक होते हैं और आप नीचे स्तर वाले लोगों को ही वैल्यू देना बंद कर दीजिएगा तो वो लोग आपको वैल्यू देना करना बंद कर देगा। क्योंकि जब शनि वक्री था तो इधर आपके अहंकार और आपके आत्मविश्वास कुछ ज्यादा ही ओवरफ्लो कर रहे थे। तो आपको इन चीजों पर ध्यान देना है, सभी को बराबर योगदान दीजिएगा। और इसके अलावा मैरिड लाइफ हो या फिर लव रिलेशन हो, शंका मत पैदा कीजिएगा। एक शंका इंसान को रोड पे ले आता है। अब इसके फल को बेहतर बनाने के लिए साइंटिफिक उपाय तो मैंने बता दिया, क्योंकि मकर राशि का शनि मनुष्य का अचानक ऊंचा उठाता है, तो आप कर्ज की मुक्ति कर ही दीजिएगा, बस ये महत्वपूर्ण है। भगवान शिव का पूजा कीजिए, यानी शिव चालीसा का पाठ कीजिए। शनिदेव का जो सबसे प्रिय मंत्र है, ओम नीलांजलम समाभासम रविपुत्रम यमागजम छाया माटन तम भूषम तम नमामि शनिश्चरम। इस मंत्र का जाप अगर करते हैं शनिवार शनिवार के दिन या प्रत्येक दिन शाम में, तो शनिदेव अत्यधिक प्रसन्न होंगे। इसके अलावा जो है आपको शनिवार के दिन सूर्यास्त के बाद पीपल पेड़ में जाके गरीबों को जो है, पीपल पेड़ में जाके सरसों तेल का दीप जलाइए और गरीबों को कुछ भी खिलाइए। हो सके तो 29 अप्रैल तक 1 2 3 4 कंबल भी दान कर दीजिए, ठंड का मौसम आ रहा है। और भगवान श्री कृष्ण का पूजा अवश्य कीजिए, क्योंकि जितना ज्यादा भगवान श्री कृष्ण का पूजा कीजिएगा शनिदेव उतने प्रसन्न होंगे, क्योंकि शनिदेव को ज्ञान इन्हीं से मिला है।
तो प्रिय सिंह लग्न और राशि वाले, मार्गी शनि का आपके जीवन के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसकी संपूर्ण वृतांत जानकारी मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत कर दिया है। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी सब संतुष्ट होंगे। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलूंगा अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।